आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर सेवन। इससे पहले जो सिक्स क्वेश्चंस हैं उन सबको हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो क्वेश्चन है, from a point on the ground the angles of elevation of the bottom and the top of a transmission tower fixed at the top of a 20 meter high building are 45 degree and 60 degree respectively. Question में ये दिया है कि हमारे पास में एक टावर है, वो एक बिल्डिंग के ऊपर फिक्स है। यानी मान लीजिए ये हमारी बिल्डिंग है, ये गई बिल्डिंग, इसको हमने नाम दे दिया ए बी, इसके ऊपर एक टावर फिक्स है तो हमने टावर मान लिया बी सी, जो टावर है वो बी सी है। और जो उनके एंगल ऑफ एलिवेशंस हैं वो 60 डिग्री और 45 डिग्री हैं। तो 45 डिग्री कौन सा होगा? ऑब्वियसली जो छोटा एंगल होगा वो 45 डिग्री होगा। तो यहाँ पे ये एंगल 45 डिग्री है और जो पूरा एंगल है, बड़ा एंगल, वो हो जाएगा हमारा 60 डिग्री। तो यहाँ पे ये एंगल 60 डिग्री है। अब हमको फाइंड आउट करना है, find the height of the tower. हमको टावर की हाइट को फाइंड आउट करना है, यानी टावर की हाइट कौन सी है? तो टावर की हाइट है स्टूडेंट्स सी बी। तो सी बी जो है हमारी टावर की हाइट है। मैं एक बार फिर बता देता हूं, अगर क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाता है तो उसका सॉल्यूशन आसानी से हम निकाल सकते हैं। एक बार फिर फिर से क्वेश्चन को देख लीजिए। एक बिल्डिंग है, उसके ऊपर एक टावर खड़ा हुआ है। जो बिल्डिंग थी उसकी जो हाइट थी वो 20 मीटर थी। तो हमको क्या फाइंड आउट करना है? हमको फाइंड आउट करना है जो हाइट है ऑफ द टावर, यानी जो टावर था उसकी हाइट कितनी थी। तो चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं। Let A B be the height of building and B C be the height of tower. यहाँ पे जो हमने टावर की हाइट और बिल्डिंग की हाइट है उनको मान लिया, उनको हम जस्ट लिख देंगे। एंड देन ए बी क्या होगा हमारा, ए बी हमारी जो हाइट हो जाएगी वो 20 मीटर हो जाएगी, क्योंकि गिवन है जो बिल्डिंग है वो कितनी है, 20 मीटर हाई है। तो 20 मीटर हाई बिल्डिंग के ऊपर क्या रखा हुआ है, टावर रखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे एंगल्स हैं, तो एंगल बी डी ए, तो बी डी ए एंगल कौन सा था हमारा, तो angle B D and A, यानी ये छोटा वाला एंगल ये कितना था हमारा 45 डिग्री, तो हमने 45 डिग्री लिख दिया। और एंगल हमारा सी डी ए, तो ये सी है, ये डी है और ये ए है। तो जो बड़ा वाला एंगल है यानी ये एंगल, ये हमारा कितना है 60 डिग्री है, तो हमने इसको लिख दिया। अब स्टूडेंट्स हमने मान लिया डी ए, यानी डी ए जो डिस्टेंस है, यानी ये वाली डिस्टेंस, इसको हमने एक्स मीटर मान लिया और बी सी जो है इसको हमने एच मीटर मान लिया। तो बी सी बेसिकली है क्या है, बी सी है हमारा टावर, यानी टावर की जो हाइट है वो हमारी कितनी है, बी सी है।
Then in right angle triangle, अब देखो राइट एंगल ट्राइंगल क्रिएट हो चुके हैं दो, वो कौन कौन से हैं, B A D and C A D. तो ये दोनों राइट एंगल ट्राइंगल क्रिएट हो चुके हैं। अभी हम बात कर रहे हैं बी ए डी में, तो B this one A and D. तो यहाँ पे हम स्टूडेंट्स यूज करेंगे टेन का। Why I, why I am using tan, तो टेन का यूज हम क्यों कर रहे हैं, तो हमको पता है पापा बीड़ी पियोगे, हाँ हाँ बेटा, इस तरीके से हमको पता है। तो स्टूडेंट हमको यहाँ पे देखना है परपेंडिकुलर और बेस में रिलेशन। तो परपेंडिकुलर और बेस ना तो साइन होता है ना कॉस होता है। यहाँ पे ये टेन, इसको हम बोलते हैं टेन, यानी थर्ड वाला टेन आता है। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे टेन का। टेन का यूज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको रिलेशन चाहिए परपेंडिकुलर में और बेस में। तो यहाँ पे हमने यूज किया टेन फोर्टी फाइव का, क्योंकि हम छोटे वाले ट्रायंगल में बात कर रहे थे बी ए डी में, तो हमारे पास में एंगल है 45 डिग्री, तो हमने 45 डिग्री लिख दिया। तो परपेंडिकुलर क्या है, परपेंडिकुलर है हमारा ए बी, तो हमने ए बी लिख दिया। और हमारा बेस क्या है डी ए, तो हमने डी ए लिख दिया। अब इनकी वैल्यूज लगा देते हैं। तो स्टूडेंट्स टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन, तो हमने टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन लगा दी। ए बी, ए बी जो है हमारा, यानी जो हाइट ऑफ द बिल्डिंग है वो ए बी है, तो उसकी वैल्यू कितनी है ट्वेंटी मीटर, तो हमने ट्वेंटी मीटर यूज कर लिया। डी ए की वैल्यू कितनी है एक्स, जो हमने एक्स माना था, तो हमने एक्स लिख दिया। यहां से हम एक्स की वैल्यू अब फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक्स की वैल्यू क्रॉस मल्टीप्लाई करने से कितनी आ जाएगी ट्वेंटी मीटर। तो एक्स की वैल्यू स्टूडेंट ट्वेंटी मीटर आ चुकी है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आगे है, आगे के पोर्शन के लिए अगले पेज पे चलते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम बात करेंगे इन ट्राइंगल सी ए डी में, यानी जो बिग ट्राइंगल है सी ए डी, तो अब सी ए डी में बात करेंगे। इसमें भी हमको यूज करना है टेन का। तो यहां पर अगर जब हम एंगल की बात करेंगे तो ये एंगल पूरा स्टूडेंट्स बनेगा 60 डिग्री का। तो गाइस 60 डिग्री का एंगल यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, तो 60 डिग्री को यूज कर लेंगे। अब यहाँ पे जब हम परपेंडिकुलर की बात करेंगे तो परपेंडिकुलर हमारा हो जाएगा एसी, यानी यहां से यहां तक की टोटल डिस्टेंस, तो यहाँ एसी यूज कर लेंगे। और हमारा जो बेस है वो हो जाएगा डीए, तो ये हमारा डीए ने यूज कर लिया। तो स्टूडेंट यहाँ पे अब हम यूज करेंगे टेन सिक्सटी की वैल्यू। तो टेन सिक्सटी की वैल्यू हमारी होती है अंडर रूट थ्री। तो एसी की वैल्यू कितनी है हमारी ट्वेंटी, यानी इसको हमने ऐड कर दिया ट्वेंटी प्लस एच, तो एसी को हम यहाँ लिख सकते हैं ट्वेंटी प्लस एच मीटर। और जो डीए है उसकी वैल्यू कितनी है डीए, तो डीए की वैल्यू कितनी है एक्स, तो हमने एक्स यूज कर लिया।
अब यहाँ पे हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई और यहाँ से हम x की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए हमने कैसे की अंडर रूट थ्री एक्स, जब आप इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x का मल्टीप्लाई अंडर रूट थ्री से होगा और 20 प्लस एच का मल्टीप्लाई वन से होगा। यहाँ मान लेते हैं यहाँ वन है तो हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो x का मल्टीप्लाई जब अंडर रूट थ्री से किया तो अंडर रूट थ्री एक्स आ गया is equals to twenty plus h आ गया। अब यहाँ से जब हम x की वैल्यू निकालेंगे तो x is equals to twenty plus h, यहाँ पे जो अंडर रूट थ्री है वो मल्टीप्लाई में है तो राइट हैंड साइड पे जाने पे क्या हो जाएगा, डिवाइड में। तो x की वैल्यू हमारी ये आ चुकी है। अब स्टूडेंट्स आगे देखते हैं, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, ये हमारी सेकंड इक्वेशन थी और फर्स्ट इक्वेशन हमारी लास्ट पेज पे थी, तो वहां से हमने इन दोनों को निकाल लिया। तो देख लेते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स जो x की वैल्यू थी, जो प्रीवियस पेज पे आई थी x की वैल्यू, वो 20 थी, तो हमने x की जगह पे यहाँ 20 यूज कर लिया। अब यहाँ से हमें h की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम कर लेते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो वैल्यू है हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो हमारी वैल्यू आ जाएगी 20 plus h is equals to, जब हमने इसका इससे क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो यहाँ 20 के नीचे 1 मान लेते हैं, तो 1 का मल्टीप्लाई जब 20 प्लस एच से करेंगे तो 20 प्लस एच ही आएगा, और जब 20 का मल्टीप्लाई अंडर रूट थ्री से करेंगे तो 20 अंडर रूट थ्री आएगा। तो यहाँ से अब हम वैल्यू निकाल सकते हैं h की, तो h बराबर 20 अंडर रूट थ्री, यहाँ पे देखिए ये प्लस में है तो वहां जाकर के ये माइनस का 20 हो जाएगा, तो h की वैल्यू ये इतनी आ चुकी है। तो 20, अब यहां से देखिए आप, तो यहां से हम कॉमन ले सकते हैं स्टूडेंट्स 20 को। तो जब मैंने 20 कॉमन लिया तो मेरा बचा अंडर रूट थ्री और यहाँ पे ये 20 है तो ये माइनस का 1, तो इतना मेरा आंसर आ चुका है अभी तक। अगर स्टूडेंट्स आपने हमारे चैनल CBSE ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, और सारे टेंथ की क्लासेस के साइंस के, मैथ के और एसएसटी के वीडियोस हम इस पर डालते हैं। अगर आप भी टेंथ क्लास में हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।